मील जो है मानेवर तीन सिटे दो जम्मू कस्मीर से विस्ताफित परिवारों के लिए और एक सिट पाक उक्क्युपाई कस्मीर से विस्ताफित आये हुए कस्मीरी भायों के लिए रिजव करने का काम नरेंदर मोधी जी ने बहुत मन के साथ, चाव के साथ और संवेधना के सा है उसी एक्ट का हिस्सा है जिस एक्ट को सब चैलेंज करते हैं पूर्व में जम्मू में सिर्फ 37 सिट थी 37 सिट थी अब नए डी कमीशन ने 37 से बढ़ा कर 43 सिट जम्मू क्षेतर में बनाने का था मानिवर कस्मीर में 46 सिट थी 46 सिटे थी अब 46 की जगे सुर्टाली सिटे 47 सिटे बनाने का था इस तरह से जम्मू और कस्मीर दोनों को मिला कर 83 सिटे थी लग्डा की सिटे निकाल दिये क्योंकि वहां यूटी बन चुकी 83 सिटे थी उसकी जगे 90 सिटे अब डी लिमेटेशन का कमिसन ने करिए जिसको भारत सर्था ने माना और पाक ऑक्क्यूपाई कस्मीर की 24 सिटों को आरक्सित रखा गया है क्योंकि हम अभी भी मानते जिसको जो बोलना है वो बले इस सदन में बूला हुआ सब्द इतियास बनता है मैं आज फिर से कहना चाहता पाने वार अब तक पाने वार अब तक एस सी एस्टी की सीटों में बड़ी वी संगत्ताएं भी थी और जो लिग वीजाई की कहते थे संवेधन सील एप्रोच होना चाहिए संवेधन सिलता होनी चाहिए एस्टी के प्रति संवेधना से ही ये निर्णय हुआ है पहले जो साथ सीटे थी एस्टी की उसको हमने बरकरार रखा और एस्टी की सीट सुन्य थी क्योंकि धाड़ा 376 परमीट नहीं करती थी अब परमीट करती है नो सीटों को रिजर्व करत परमीट करते हैं परमीट करते हैं अब जो ए रहे थे हमारे डक्टर साब कि घुर्जर बकरवालों ने इस देश को बचाया है मैं सदन में इस देश के गुरू मंत्रिय नाते कहना चाहता हूं मानेवर कभी भी यूद हुआ कभी भी आतंकवादियों ने पैंतरे रचे मेरे घुर्जर बकरवाल भाईयों ने भारत के तिरेंगों पूचारों ने जा रहा है इसका कम से कम मुझे तो बहुत संतोस है किसी को सम्वेदन सिल्टा दिखे या न दिखे 75 साल तक उनका अधिकार जो भादरत के भारत के सम्विधान ने दिया था है कौन रोप कर बेड़ा कौन रोप कर बेड़ा क्या कोई जवाब दे सकता है